हेलो प्यारे बच्चों, अब हम संयुक्त व्यंजन से बने शब्दों के द्वारा जो पाठ हमारा आया है अब री की मात्रा वाला, वो हम पढ़ रहे हैं। निकालिए आप पेज नंबर सिक्सटी फाइव पर। ठीक है, हमारे पाठ का शीर्षक है ऋषि का आश्रम आश्रम, ऋषि का आश्रम, है ना? ठीक है, मैं पढ़ना स्टार्ट कर रही हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। ग में अंक की मात्रा गंग, ग में आ की मात्रा गा, गंगा, न, द में बड़ी की मात्रा दी, नदी, गंगा नदी के की ना र में की मात्रा रे, किनारे एक आश्रम आश्रम था। गंगा नदी के किनारे एक आश्रम था। उस आश्रम आश्रम में एक एक री श में छोटी की मात्रा शी, ऋषि, र ह तमे की मात्रा ते, रहते, थमे की मात्रा थे, रहते थे। गंगा नदी के किनारे एक आश्रम था, उस आश्रम में एक ऋषि रहते थे। आश्रम आश्रम के चार रमे की मात्रा रो, चारों और ह रमे की मात्रा रे, हरे, भ रमे की मात्रा रे, भरे, हरे भरे, व व में ऋषि की मात्रा वृक्ष वृक्ष, थमे की मात्रा थे। आश्रम के चारों ओर हरे भरे वृक्ष थे। व में ऋषि की मात्रा वृक्ष में ओ की मात्रा क्षो, वृक्षों में म में री की मात्रा मृग मृग, बी ना बिना डर डर, क में की मात्रा के, बिना डर के, घ में बड़े उ की मात्रा घू, म तमे की मात्रा ते, घूमते थे। वृक्षों में मृग बिना डर के घूमते थे। मतलब एक ऋषि का, गंगा नदी के किनारे एक ऋषि का जो आश्रम था, उस आश्रम में एक ऋषि रहते थे और आश्रम के चारों ओर क्या थे? हरे भरे वृक्ष। वृक्ष किसको बोलते हैं? पेड़ को।
किसको बोलते हैं? पेड़ को। तो वृक्ष के चारों ओर हरे भरे पेड़ ही पेड़ थे, बहुत सारे पेड़ थे। तो वृक्षों में मृग बिना डर के घूमते थे। वृक्षों में मृग मतलब जो बहुत सारे घने घने पेड़ थे ना, उन पेड़ों के बीच बीच में मृग मृग मतलब हिरण हिरण बिना डर के घूमते थे। और द में बड़े की मात्रा दूर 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 से बालक बालक उस उस आश्रम आश्रम में में छोटी की मात्रा शिक्षा शिक्षा लेने आते थे। दूर दूर से बालक उस आश्रम में शिक्षा लेने आते थे। मतलब ऋषि का जो आश्रम था ना, उस आश्रम में दूर दूर के बहुत नई नई जगह के दूर दूर के बच्चे शिक्षा लेने आते थे आश्रम में। जैसे हमारे स्कूल में भी बहुत दूर दूर से बहुत अलग अलग गाँव के बच्चे आते हैं ना, कोई कहाँ से आता है, कोई कहाँ से आता है। ऐसे ही गुरु के आश्रम में भी बहुत दूर दूर से बच्चे शिक्षा लेने आते थे। व में की मात्रा वे सब वे सब ऋषि ऋषि की आज्ञा आज्ञा का पालन पालन करते करते थे। वे सब ऋषि की आज्ञा का पालन करते थे। ऋषि की आज्ञा का मतलब जिन ऋषि के आश्रम में बच्चे रह के पढ़ते थे ना, उन ऋषि की आज्ञा का पालन करते थे। जैसे आप लोग भी स्कूल में आते हो तो टीचर्स जैसा बोलते हैं वैसा करते हो ना, टीचर्स की आज्ञा का पालन करते हो। ऐसे वो भी आश्रम में रहने वाले सभी शिष्य गुरु की आज्ञा का पालन करते थे। एक दिन एक नृप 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 मतलब राजा वहाँ आया। एक दिन एक राजा वहाँ आया और नृप नृप ने मृग पर तीर चलाया। क्या किया? नृप ने मृग पर तीर चलाया। एक राजा ने मृग पर मतलब हिरण पर तीर चलाया। मृग तृण चरते चरते भाग गया। मतलब हिरण तृण चरते चरते, तृण मतलब मृग ऐसे जंगल में क्या मिलेगा? जंगल में खाने के लिए घास मिलेगी, चारा मिलेगा, तिनके मिलेंगे। तो मृग तृण चरते चरते मतलब घास चरते चरते भाग गया।
फिर नृप नृप का नृप का तीर वृथा वृथा गया। मतलब राजा ने जो हिरण के ऊपर तीर चलाया था तो हिरण तो घास चरते चरते भाग गया तो राजा का तीर वृथा गया। वृथा मतलब बेकार गया। हिरण तो भाग गया, वो तो मिला ही नहीं, मरा ही नहीं, और नृप का तीर बेकार गया। ऋषि ऋषि ने नृप नृप को बुलाया और कहा। ऋषि ने फिर राजा को बुलाकर कहा, क्या कहा? किसी किसी को वृथा वृथा मत मत मारो। मतलब क्या कहा ऋषि ने कि किसी को वृथा मत मारो। वृथा मतलब बेकार में। जब हिरण ने तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ा है तो तुम उसे क्यों मारते हो? क्या बोला राजा ने कि जब हिरण ने तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ा है तो तुम उसे क्यों मारते हो? किसी को वृथा मत मारो। घ घ में री की मात्रा घृणा घृणा मत करो, घृणा मत करो। ह ह में री की मात्रा री, द, य, हृदय में व व में आई की मात्रा वै, र, वैर, मत मत रखो। क्या कहा ऋषि ने? कहा कि किसी को बेकार में मत मारो, उनसे घृणा मत करो। घृणा मतलब नफरत, उनसे नफरत मत करो और उन्हें बिना कारण के मत मारो। प प में री की मात्रा प्री, थ, वी, पृथ्वी, क में की मात्रा के, पृथ्वी के, प्रा, ण में छोटी की मात्रा णी, य में ओ की मात्रा यो, प्राणियों पर कृपा करो। प्राणियों मतलब जीव, इंसान, जो पृथ्वी पर प्राणी रहते हैं, जिनमें जान है, वो सब जीव, उन पर कृपा करो। क्या कहा ऋषि ने कि पृथ्वी के प्राणियों पर कृपा करो। न न में री की मात्रा नृ, प, नृप, न में की मात्रा ने, नृप ने, मा, फ में बड़ी की मात्रा फ़ी, माफ़ी मांगी। नृप ने माफ़ी मांगी। जब ऋषि ने इस तरह की बात समझी ना तो क्या किया, राजा ने माफ़ी मांगी और चला गया। जब ऋषि ने राजा को समझाया कि किसी के ऊपर बिना कारण से वार मत करो, उसकी हत्या मत करो, किसी से नफरत मत करो, घृणा मतलब नफरत मत करो, अपने हृदय में किसी से वैर मत रखो, वैर मतलब दुश्मनी।
दिल में किसी के लिए दुश्मनी मत रखो और पृथ्वी के प्राणियों पर कृपा करो। धरती पर जो भी जीव है ना, उन पर कृपा करो, उनकी रक्षा करो। फिर राजा ने माफ़ी मांगी और वहाँ से चला गया। है ना? चलो अब नीचे वाले पैराग्राफ।